हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे। आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आप ही के यूट्यूब चैनल में। मेरे सभी मित्र मस्त और स्वस्थ होंगे, इसी उम्मीद और आशा के साथ में आज की वीडियो की शुरुआत कर रही हूँ फ्रेंड्स। आज मैं आपसे जो है छोटा सा अपना गार्डन जो है शेयर कर रही हूँ कि अभी मेरे गार्डन में क्या चल रहा है और मैं कौन कौन से काम जो है कर रही हूँ। धूप बहुत तेज़ है फ्रेंड्स और अक्टूबर का मंथ आ चुका है, तो अगर आप लोग जो है थोड़ा सा सर्दियों की vegetables अगर ग्रो करना चाहते हैं फ्रेंड्स तो ये बहुत ही बेस्ट समय है और आप ग्रो कर सकते हैं। मैंने भी शुरुआत कर दी है। तो ये देखिए किचन गार्डनिंग का अपना ही एक मज़ा है फ्रेंड, जब इसमें फल लगते हैं, फूल लगते हैं तो बहुत ही खुशी होती है और देखने में भी बहुत ही खूबसूरत नज़र आता है। तो मैंने भी शुरुआत कर दी है दोस्तों, तो मैं अभी आपसे वही शेयर करूँगी एक छोटा सा अपना किचन गार्डन। तो उससे पहले छोटा सा अपना गार्डन आपको दिखा रही हूँ कि देखिए कितना wastematerial का मैं बहुत अधिक उपयोग करती हूँ दोस्तों। घर का जितना भी कबाड़ होता है मैं इनको बिल्कुल भी नहीं फेंकती, चाहे बोतल हो, ऑयल की केन हो, पॉली बैग हो, दूध की जो थैलियाँ आती हैं या तेल की जो थैलियाँ आती हैं, मैं कुछ भी नहीं फेंकती। करवा चौथ की मटकियाँ हों, जो भी मुझे लगता है कि ये कबाड़ है, अब मुझे कूड़े में फेंकना है, तो उससे पहले मैं सोचती हूँ कि इसका उपयोग क्या मैं अपने terrace पर कर सकती हूँ। अगर मुझे लगता है कि हाँ मैं अपने terrace पर कर सकती हूँ तो मैं उसका उपयोग अपने terrace पर करने की पूरी पूरी कोशिश करती हूँ। और इस तरीके से मैंने ये गार्डन अपना तैयार किया हुआ है। चार से पाँच साल हो गए फ्रेंड्स इन wastematerial का यूज़ करते करते। ये एक दिन का फल नहीं है, ये पाँच साल की तपस्या है फ्रेंड्स। और ये देखिए ये इतना प्यारा लगता है देखने में wastematerial का कि बहुत ही अच्छा लगता है और बहुत खुशी होती है कि इन बेकार की चीज़ों में क्या प्लांट ग्रो कर सकते हैं। जब देखते हैं कि हाँ प्लांट ग्रो होते हैं, रिजल्ट भी बहुत अच्छा मिलता है, तो बहुत ही खुशी होती है दोस्तों। ये देखिए सारे ही बॉटल्स हैं, दो लीटर की हैं, इसमें नाग चंपा की कटिंग को मैंने लगाया हुआ है, डेविल बैकबोन है, रेन लिली है, बहुत सारे प्लांट्स मैंने लगाए हैं, गुलदाउदी भी लगाई है दोस्तों। और यहाँ पर भी देखिए सारा ही कबाड़ है, देख सकते हैं आप। ये करवा चौथ की मटकियाँ हैं, टूटे हुए रसोई घर के डिब्बे हैं और इस तरीके का मैं कोई भी आइटम जो होता है मैं बिल्कुल भी नहीं फेंकती हूँ। ये देखिए रसोई से निकला हुआ डिब्बा है, ये देखिए फ्रेंड्स, और इसमें ही मैंने सिंगोनियम लगाया हुआ है जो कि बहुत अच्छे से चल रहा है। और भी मैं आपको दिखाऊं, ये देखिए बेकार की बॉटल है, इसमें भी मैंने लगाया हुआ है। ये आइसक्रीम के डिब्बे हैं दोस्तों, ये देखिए ये आइसक्रीम के डिब्बे हैं जिसमें लगा दिया है स्पाइडर प्लांट। और ये रसोई घर से निकला हुआ जो हमारे घर में खाने की डिलीवरी होती है तो ये डिब्बा आता है, इसमें लगा दिया है पर्पल हार्ट। ये बेकार चावल का बैग है फ्रेंड्स, इसमें दो से तीन प्लांट लगे हुए हैं। ये देखिए करवा चौथ की मटकी है दोस्तों, ये देखिए इसमें भी मैंने स्पाइडर प्लांट लगाया हुआ है, ये देखिए जो कि बहुत अच्छे से चल रहा है। तो इस तरीके का अगर आपके घर में निकलता है फ्रेंड्स कबाड़, अभी दीपावली आने वाली है, तो बिल्कुल भी उस कबाड़ को आप ना फेंकें, उनमें प्लांट्स लगाएं। ये देखिए दो लीटर की बॉटल है फ्रेंड्स, और यहाँ पर भी कुछ प्लांट्स हैं फ्रेंड्स। ये देखिए पाँच लीटर की ऑयल की केन, इसमें लगाया रेन लिली, यहाँ पर भी। और मैं दिखाऊं फ्रेंड्स, ये देखिए ये कटिंग का लगा हुआ पौधा नाग चंपा का, ये सॉरी चंपा का प्लांट है, मेरे मित्र ने मुझे दिया था। ये देखिए बहुत अच्छे से ग्रो कर गया है इस छोटी हुई छोटी सी बॉटल में, इसको भी मैं बहुत जल्द रिपोर्ट करूंगी। यहाँ पर भी देखिए फ्रेंड्स, और मैंने जो कार्य किए हैं <clears throat> मिट्टी भी मैंने फ्रेंड्स देखिए मैंने तीन दो से तीन दिन पहले जो है यहाँ पर ही मैंने सारा कबाड़ रखती हूँ फ्रेंड्स, जो कि गार्डन में मैं यूज़ करती हूँ, वो सब यहाँ पे देखिए सारी घर का ये सारी बॉटल्स आपको नज़र आ रही होंगी, टूटी फूटी बॉटलें हैं। ये देखिए कुछ प्लांटर्स बना के रखे हुए हैं। ये मिट्टी को देखिए फ्रेंड्स, मैंने दो से तीन दिन हो गए हैं, दो दिन हो गए, मिट्टी को मैंने धूप में रखा हुआ है सुखाने के लिए। इसी का ही उपयोग करूँगी वेजिटेबल गार्डनिंग के लिए। यहाँ पर सारे पॉट भी थोड़े बहुत जो थे वो खाली कर दिए। यहाँ पे देखिए फिर से wastematerial, आइसक्रीम के डिब्बे वगैरह, फिर से इनमें प्लांट लगाऊँगी दोस्तों। और मैं दिखाती हूँ आपको अब अपना छोटा सा किचन गार्डन। ये देखिए यहाँ पर, यहाँ पर भी प्लांट्स रखे हैं फ्रेंड्स, ये देखिए, ये देखिए। और किचन गार्डनिंग भी एक सुखद अनुभव देती है फ्रेंड्स। और ये देखिए, ये मैंने कुछ अभी किचन गार्डन बनाया है, ये लगाए हैं टमाटर के पौधे, ये भी मैंने wastematerial टूटी हुई बाल्टी में लगाए हैं, वो भी देखिए टूटी हुई बाल्टी है फ्रेंड्स। और इसमें छोटा सा आप देखेंगे तो एक बैंगन भी आया हुआ है और मुझे बहुत खुशी हो रही है। ये दो पौधे इसमें लगाए हैं, वो टमाटर के पौधे लगाए हैं। और ये देखिए wastematerial के ऊपर फ्रेंड्स मैंने ये मिर्ची के पौधे लगाए हैं, दो पौधे लगाए हैं, ऑयल की केन है फ्रेंड्स। और ये देखिए, ये इस बार मैंने छोटी छोटी एक लीटर की बॉटल में फ्रेंड्स मिर्ची के पौधे लगाए हैं। ये टूटा हुआ जार था, इस टूटे हुए जार में भी मैंने देखिए फ्रेंड्स ये मिर्ची का पौधा लगाया है। यहाँ पर भी ये ऑयल की केन है फ्रेंड्स, ये टूट गई थी, इसमें मैंने ये दो पौधे मिर्ची के लगाए हुए हैं। तो फ्रेंड्स मैं इस तरीके से बिल्कुल भी नहीं फेंकती हूँ कबाड़ को। ये देखिए ये पालक लगा दिया बेकार के ग्रो बैग में मैंने। यहाँ पे ये भिंडी के पौधे हैं, यहाँ पर भी ये सारे भिंडी के पौधे हैं, ये मेरे बैगन के पौधे हैं। और यहाँ पर भी ये देखिए फ्रेंड्स बैगन का पौधा है, ये भी मेरे बैगन के पौधे हैं। यहाँ पर ये भिंडी के बड़े बड़े पौधे हो चुकी हैं और कुछ कुछ दिखाई दे रहा है, भिंडी भी लगती भी मुझे। और ये देखिए फूल बहुत आ रहे हैं फ्रेंड्स बैगन के। और कुछ मैं यहाँ पर अभी और भी vegetables लगा गई हूँ फ्रेंड्स। मुझे बहुत दुख हुआ, कल रात को मैं यहाँ पर आई तो देखा सारी मिट्टी मेरे गमलों से बिखरी हुई थी। बहुत इतनी मेहनत करते हैं हम लोग और उसके बाद अगर या तो गिलहरी या बिल्ली कुछ इस तरीके का काम कर जाती हैं तो बहुत दुख होता है। तो कल देखा तो सारी मिट्टी वो फैला कर चली गई और मेरे बीज भी बहुत डिस्टर्ब कर दिए, परसों भी किया, आज कल रात फिर किया, तो इसमें से कुछ पौधे मेरे नहीं लग पा रहे हैं। और इस तरीके से फिर मैं उनको देखिए चुन्नी से ढक कर गई हूँ। तो मैं आपसे ये भी शेयर कर देती हूँ फ्रेंड्स कि मैंने इसमें क्या क्या नया कुछ लगाया है। तो मैंने नए कुछ और भी vegetables ग्रो करी हैं सर्दियों वाली, वो मैं आपसे शेयर करूँगी। वीडियो में बने रहिए फ्रेंड्स। ये देखिए, वीडियो में बने रहिएगा फ्रेंड्स। ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स, ये मूली के बीज लगाए हैं मैंने। और ये देखिए बहुत सारे बीज मेरे डिस्टर्ब कर गई है फ्रेंड्स वो। ये भी मूली के बीज हैं, ये भी मूली के बीज हैं दोस्तों यहाँ पे। और दो से तीन गमलों में तो वो मेरा जो है ख़राब करके चली गई हैं। ये देखिए यहाँ पर भी हैं, ये देखिए यहाँ पर भी कुछ लगाया था फ्रेंड्स, ये यहाँ पर तो आधे से ज़्यादा जो है वो ख़राब करके चली गई हैं। मैं दिखा रही हूँ आपको।
ये देखिए फ्रेंड्स, मूली के बीज निकल कर आ गए हैं। ये देखिए, ये मूली के बीज हैं और कुछ अभी नहीं निकले हैं दोस्तों। जैसा कि मैंने आपको बताया कि गिलहरी है या फिर बिल्ली है तो उसने काफ़ी डिस्टर्ब कर दिया है सारे ही बीजों को। तो देखती हैं क्या रिज़ल्ट रहता है। तो अभी मैं इनको ऐसे ही कवर कर देती हूँ इस चुन्नी से। तो ये मेरा छोटा सा किचन गार्डन है फ्रेंड्स, और भी update मैं आपको देती रहूँगी, तो प्लीज़ बने रहिएगा। Bye friends, happy gardening, thank you friends.